अगर आप इस वीडियो पे आके तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देख लेना, ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हो सकती है। तो आप लोगों में से कई लोगों ने Soldering करने के लिए अलग अलग Flux का, अलग अलग soldering paste का इस्तेमाल किया होगा। कई लोग इसका इस्तेमाल करते हैं, सबसे ज़्यादा लोग इसका इस्तेमाल करते हैं और मोबाइल सर्किट्स में इन दोनों का इस्तेमाल करा जाता है। ये हाई क्वालिटी के होते हैं और आईसी रिवॉल्विंग में स्पेशली इनका इस्तेमाल करा जाता है इन दोनों का, ठीक है। और ये वाला भी आपका नॉर्मल काम में भी और आईसी रिवॉल्विंग में भी इस्तेमाल होता है। ये specially rosin based liquid soldering flux है, ये लिक्विड Flux है, ये लिक्विड बेस में आता है। इसका भी इस्तेमाल अलग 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 प्राइस रहता है इनका। और आप लोग किसका इस्तेमाल ज़्यादा किए हो कमेंट करके ज़रूर बताना। तो इनसे पता है सिर्फ हम कॉपर, टिन या फिर लोहे में ही Soldering कर सकते हैं। आप लोगों ने देखा कि इनसे कभी एल्यूमिनियम की वायर में Soldering हुई हो? अगर आप लोगों ने की होती, हो सकता है आप एक्स्ट्रा जीनियस हो, बट जहाँ तक कि मुझे पता है इनमें से किसी से भी एल्यूमिनियम के वायर पे, एल्यूमिनियम की सतह पे Soldering नहीं हो सकती है। उसके लिए स्पेशली एक ये वाला Flux आता है, सिर्फ इससे एल्यूमिनियम की वायर्स में ही हम Soldering कर सकते हैं या फिर एल्यूमिनियम की वायर को पीसीबी में Soldering कर सकते हैं। जी हाँ, काफ़ी लोगों ने ट्राई किया होगा, कभी ना कभी एल्यूमिनियम को Soldering करने का कोशिश किया होगा, बट नहीं हो पाता है। लेकिन इस Flux के द्वारा ये काम पॉसिबल हो जाता है। चलिए बताता हूँ किस तरीके से। और इसके लिए सिर्फ Flux की जरूरत पड़ती है, वायर और जो Soldering आयरन है ना वही काम, Soldering आयरन तो सेम ही रहेगा, वायर तो वही रहेगी जो आप नॉर्मल यूज़ करते हैं Soldering वायर। और उसकी भी कई सारी क्वालिटी होती है Soldering वायर की, अगर आपको जानना है तो उसका वीडियो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो सभी को मेरे दूसरे चैनल पे वन लाख सब्सक्राइबर कंप्लीट करवाने के लिए अगर आप मोबाइल रिपेयरिंग या बेसिक सीखना चाहते हैं तो उस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और इस वीडियो को लाइक जरूर करना। अब मैं आपको प्रैक्टिकल दिखा देता हूँ। प्रैक्टिकल दिखाने से पहले एक छोटा सा आइडिया मैं काफ़ी दिनों से सोच रहा हूँ, अगर वो चीज़ आपको अच्छी लगे तो ज़रूर बताना। तो electronics का बेसिक सीखना चाह रहे हैं तो उसके लिए एक चीज़ मैंने सोची है। मैं सोच रहा हूँ कि एक से दो घंटे की एक वीडियो बनाऊँ जो कि काफ़ी लंबी रहेगी, एक दो दो घंटे की भी हो सकती है, एक घंटे की भी हो सकती है। उसमें आपको मल्टीमीटर से लेके कंपोनेंट्स लेवल से लेके सारी चीज़ें सिखा दूंगा एक वीडियो में। मतलब आप हंड्रेड में से पचास परसेंट तो सीख ही जाएंगे। हंड्रेड परसेंट नहीं कहूँगा यार, हंड्रेड परसेंट तो कोई भी नहीं सीख पाया आज तक, लेकिन पचास परसेंट जरूर सीख जाएंगे। मल्टीमीटर चलाने से लेके Components Testing से लेके कंपोनेंट की जानकारी, पीसीबी की जानकारी, ये सब सीख जाएंगे। लगभग एक डेढ़ घंटे दो घंटे तक का वीडियो बनेगा और पूरा वीडियो बनेगा और उसमें सब कुछ आपको एक ही वीडियो से सीखने के लिए मिलेगा। अगर ये चीज़ आपको पसंद आती है तो कमेंट करके ज़रूर बताना। चलिए अब प्रैक्टिकल की तरफ चलते हैं। अब यहाँ पर जो Flux है इसका लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप मंगवा सकते हैं। इस छोटे छोटे बॉक्स में भी उपलब्ध है तो वहाँ से आप मंगवा सकते हैं। इसके ऊपर कैप थी वो साइड चली गई है। अब यहाँ पर देखिए ये रहा हमारा एल्यूमिनियम का वायर, ये देखिए एल्यूमिनियम का वायर।
वाइट कलर का वायर रहता है एल्यूमिनियम का। अगर आप लोग सोच रहे हो इसमें कोडिंग करिए तो देख लो, इससे बड़ा सबूत का और क्या हो सकता है कि ये Soldering एल्यूमिनियम के लिए यहाँ पर लिखा हुआ है स्पेशली, ठीक है। तो अब आपको मैं दिखाता हूँ। तो इसमें हम एल्यूमिनियम पे Soldering करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए मैं थोड़ा सा इसमें इस तरीके से लगा लेता हूँ। तो यहाँ पर देखिए लग गया है। अब मैं यहाँ पर किसी भी पॉइंट में इसको Soldering करूँगा और Soldering वायर वही वाला लगेगा जो हमेशा हम इस्तेमाल करते हैं। तो देखिए जैसे कि हम किसी भी पॉइंट में Soldering कर लेते हैं, तो रेंडमली चलिए इसी में कर लेते हैं हम Soldering. देखिए ये देखिए बहुत ही आसानी से हो जाता है। आप किसी भी एल्यूमिनियम की वायर को इससे Soldering कर सकते हैं। देखिए भाई खींच रहा हूँ मैं, अगर ज़ोर से खींचूंगा तभी टूटेगा, वरना ये नहीं टूटने का। ये देख लो कितनी पक्की तरीके से Soldering हुआ है। तो एल्यूमिनियम के वायर को बहुत ही आसान तरीके से इस पेस्ट के द्वारा Soldering किया जा सकता है। अगर हम नॉर्मली देखिए, अगर हम नॉर्मली एल्यूमिनियम की वायर को किसी और पेस्ट से हम Soldering करते हैं तो नहीं होगा, इस पेस्ट से करेंगे तो होगा ही नहीं, क्योंकि उसमें ऐसा मटेरियल इस्तेमाल करा गया है जो कि स्पेशली एल्यूमिनियम के लिए होता है। अब देखिए यहाँ पर मैं इसको हम ना इसी पॉइंट में हम Soldering करना चाहेंगे, होगा ही नहीं। ये देखो होगा ही नहीं, क्योंकि ये पेस्ट उसके लिए बना ही नहीं है। ये देखो कितना मैं कोशिश कर लूँ होगा ही नहीं। ये देखिए नीचे एक उखड़ गया बट इसमें हुआ नहीं। अब इसमें कुछ नहीं करना हमने। ये देखिए ये वाले Flux में थोड़ा सा इसको डुबो लेते हैं और यहाँ पर किसी भी पॉइंट में, चलिए इसी पॉइंट में हम दोबारा से Soldering करेंगे तो ये हो जाएगा। देखो हो गया। थोड़ा सा और इसमें हम वायर इस्तेमाल करते हैं। धुआं कुछ ज़्यादा आता है, धुआं नुकसानदायक होता है। अगर आप ये काम लगातार करते हैं तो बच के करिएगा, थोड़ा इस धुएं से बच जाइएगा, ठीक है। तो ये Soldering हो चुका है। तो इस तरीके से हम इस पेस्ट के द्वारा किसी भी एल्यूमिनियम के वायर को Soldering कर सकते हैं। चलिए दो वायर को ज्वाइंट करके भी आपको दिखा देता हूँ। वो तो सरफेस था, अब दो वायर को ज्वाइंट करके आपको दिखाता हूँ। इसको पहले फ्रेश फ्रेश कट करता हूँ, ठीक है। इसको फ्रेश कट करता हूँ, उसके बाद दिखाता हूँ। इस कटर को लेने का लिंक भी मैं दे दूंगा। काफ़ी लोग पूछते हैं कि सर ये कटर कहाँ से लिया, तो मैंने इसको है ना ऑनलाइन लिया हुआ है, इसका लिंक भी आपको दे दूंगा। तो इसमें भी देखिए मैं इसमें भी Soldering करके आपको दिखाता हूँ। पहले इसको डुबो लेता हूँ Flux पे। चलिए डुबो लिया है। अब ये टपके ना, बस ध्यान इस चीज़ का रखना है। और यहाँ पर Soldering मार देता हूँ। टेबल ख़राब होगा इसलिए इसके ऊपर रख के कर रहा हूँ मैं, है ना, ताकि टेबल ख़राब नहीं होगा अपने का, सॉरी अपना। अब देखो धुआं बहुत ज़्यादा आता है तो बच बच के हमने काम करना रहेगा। देख लिया आपने, अब आप देख सकते हैं, शायद अब आपको दिख रहा होगा साफ साफ। देखिए ठंडा हो गया और ये Soldering हो चुका है। एक सेकेंड, थोड़ा सा ये और डुबाना पड़ेगा हमने और अच्छी तरीके से इसको Soldering करके आपको दिखाता हूँ। देखो तो बहुत ही आसान तरीके से हो जाता है। I hope कि ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा, कुछ नया सीखने के मिला होगा। और बाकी जो मैंने आइडिया शेयर करा था ना, उस पर कमेंट ज़रूर कर लेना और इसको ख़रीदने का लिंक मैं दे दूँगा, वहाँ से आप जाके ख़रीद सकते हैं। Take care, thank you so much.